यमराज से मिले गजराज। मतलब यम के दूतों को बोला गया था कि ये एक हाथी है, उसको लेके आना है। गजराज, हाथी को गज बोलते हैं। और वो गलती से एक व्यक्ति को ले गए। फिर उनको पता चला, अरे हम तो गलत व्यक्ति को ले आए। तो उस व्यक्ति की चेतना वापस आ गई और फिर वो अपना अनुभव बता रहा है। उस व्यक्ति का नाम था गजराज। वो फिर वो अपना अनुभव बता रहा है और पूरा शरीर का जो हुलिया है बदल चुका है। और आपका बचपन का फोटो देखेंगे, आप बोलेंगे अरे हम ऐसे दिखते थे। फिर बचपन का फोटो देखो, पूरा हम बदल चुके हैं। फिर भी हम पूरी जिंदगी इस शरीर से और शरीर के रिश्तों से संबंध स्थापित करते हैं, शरीर के बारे में देखते हैं। यदि दो पति पत्नी हैं मान लीजिए, और उदाहरण के लिए बोल रहा हूं, और उस व्यक्ति की पति की थोड़ा हुलिया बदल दिया जाए, थोड़ा सा पहचान नहीं पाएंगे। तो हम इस भौतिक जगत में जो भी कर रहे हैं वो शरीर के स्तर पर कर रहे हैं। और यहां से srimad bhagavatam से हमें पता चल रहा है कि हम ये शरीर तो है ही नहीं, हम तो आत्मा हैं, और समय के साथ सब नष्ट हो जाता है। बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, बड़ी-बड़ी एम्पायर्स, बड़े-बड़े साम्राज्य आए, आकर चले गए। श्रीला प्रभुपाद जब अल्फ्रेड फोर्ड से मिले पहली बार, जो अभी अमरी दा-, अमरीश दास हैं, उनसे मिले तो प्र-, पहली बार ही प्रभुपाद पूछते हैं, where is Henry Ford? Henry Ford कहाँ है? तुम्हारे जो दादाजी हैं, अ, मतलब दादा के पिताजी हैं, वो कहाँ हैं? हमको पता नहीं। इतने सारे प्रधानमंत्री आए, इतने सारे मुख्यमंत्री आए, इतने सारे लोग आके चले गए, फिर भी उनकी मूर्ति बनाई जाती है, उनको याद किया जाता है। अरे किसको याद कर रहे हो? ठीक है, उनको तो पता नहीं है, अज्ञानियों को तो पता नहीं है। हम जो कृष्ण भावनामृत के संपर्क में आ गए हैं, हम लोग भी सोचते नहीं हैं। जो कृष्ण भावनामृत की सबसे महत्वपूर्ण बात है, उसके बारे में हमें कभी मनन नहीं करते, कभी चिंतन नहीं करते।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम कृष्ण भावनामृत का अभ्यास, श्रीमद् भगवद गीता के निर्देशों का अभ्यास केवल इसलिए कर रहे हों कि थोड़ा मन शांत रहे, जो हमारी भौतिक इच्छाएं हैं वो आराम से पूरी हो जाएं, थोड़े से जीवन में जो कष्ट आ रहे हैं उन कष्टों को हम झेल पाएं, थोड़ा मन शांत हो जाएगा। क्या ये उद्देश्य है कृष्ण भावनामृत में आने का और उसको अभ्यास करने का? ये उद्देश्य तो बिल्कुल नहीं है। कृष्ण भावनामृत में आने का उद्देश्य अपनी असली पहचान को समझना और उस पहचान के अनुसार कार्य करना कि हम ये शरीर नहीं है, हम आत्मा हैं। ऐसे कितने सारे उदाहरण लिए जा सकते हैं। मान लीजिए किसी शरीर से, किसी व्यक्ति से आपने पूरी जिंदगी भर बहुत आसक्ति रखी, बहुत आसक्ति है, और दुर्भाग्यवश उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया। अब शरीर नीचे पड़ा है, लोग आ जाएंगे, रोएंगे, चिल्लाएंगे, चले गए, चले गए, चले गए। अरे कौन चला गया? जैसे पहले दिख रहे थे वैसे तो दिख रहे हैं, क्यों रो रहे हो भाई? कौन चला गया? जो व्यक्ति चला गया है उसको तो आपने जिंदगी भर देखा ही नहीं। जैसा शरीर अभी दिख रहा है मरने के बाद, वैसा पहले ही दिख रहा था, फिर भी आप कह रहे हो चले गए। कौन चला गया? जो व्यक्ति चला गया, जो उसकी असली पहचान थी, उसको तो कभी आपने देखा ही नहीं। तो कितनी बड़ी भूल कर रहे हैं हम। और ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। एक वैज्ञानिक इयान स्टीवनसन, उनको जेरोक्स कंपनी के मालिक ने इसीलिए पैसे दिए कि तुम ये सिद्ध करो कि पुनर्जन्म नहीं होता है, इसलिए पैसे दिए। वो चल पड़े, पैसे तो मिल गए, चलो अब खोज में चल पड़े, पुनर्जन्म नहीं होता है। लेकिन जब वो खोज करने लगे, इस पर शोध करने लगे, तो कुछ उल्टा ही हो गया। कुछ ऐसे 2000 से ज्यादा उन्होंने ऐसे ऐसे मामले शोध किए और उसके बाद वो इस निष्कर्ष पर आए कि पुनर्जन्म तो होता है। ऐसे बहुत सारे उदाहरण आपको इंटरनेट पे मिल जाएंगे। तो हम ये जो जीवन जी रहे हैं, ये ठीक वैसे ही है जैसे कल आपने एक लाल कलर की शर्ट पहनी थी, आज आपने हरी कलर की शर्ट पहन ली, शर्ट बदल दी। शर्ट को किसी ने फाड़ दिया तो क्या आप रोएंगे? यदि आप आपकी शर्ट फट गई या पुरानी हो गई तो आप रोएंगे तो, तो ये तो मूर्खता है। अरे दूसरी ले लो, रो क्यों रहे हो? कमीज की कमी है क्या? ठीक उसी प्रकार शास्त्र बता रहे हैं कि जो शरीर है ये कपड़े के समान है। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय, भगवत गीता में श्लोक है, बहुत ही सुंदर श्लोक है, दूसरे अध्याय का श्लोक है। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि। जैसे व्यक्ति एक नए कपड़े पहनता है, पुरानों को दे देता है, ऐसे ही जो आत्मा है नए नए शरीर ग्रहण करती है, पुराने को छोड़ देती है। तो सबसे पहली जो समझ है भगवत गीता की, शास्त्रों की, कृष्ण भावनामृत की, वो ये है कि हम ये शरीर तो है ही नहीं। और हम इतने बिजी हो गए हैं सेल्फी लेने में, इधर से सेल्फी, उधर से सेल्फी, पीछे से सेल्फी, पेड़ के ऊपर सेल्फी, पानी के नीचे सेल्फी, पानी के ऊपर सेल्फी, तैरते हुए सेल्फी, नहाते हुए सेल्फी, इतनी सेल्फी ले रहे हैं हम और दिखा रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं उसको। फिर लाइक और व्यूज नहीं आ रहे हैं तो रो रहे हैं हम, परेशान हो रहे हैं, अरे किसी ने लाइक नहीं किया, अरे किसी ने पसंद नहीं किया। ये पूरा भौतिक स्तर पर चल रहा है, पूरा शरीर के स्तर पर चल रहा है। और कृष्ण भावनामृत में भगवत गीता पढ़ते पढ़ते हमें दस साल हो गए, पंद्रह साल हो गए, कुछ जो एडवांसमेंट है, जो विकास है, हमें नजर नहीं आ रहा है। तो एक बात तो यहाँ पर ये बहुत महत्वपूर्ण हमें बताई गई है कि समय के साथ सब कुछ खत्म हो जाएगा। जो भी हमारे पास भौतिक है, कोई भी भौतिक आसक्ति रखेंगे वो खत्म होनी है। और एक और रोचक बात यह है, किसी भी भौतिक आस्तक, आसक्ति का जो परिणाम रहेगा, जितनी ज्यादा भौतिक आसक्ति, और वो चीज तो जाएगी हमारे जीवन से, वो व्यक्ति हो या कोई नया आईफोन हो या फिर नई कार हो, कुछ भी हो, नए कपड़े हो, कोई भी भौतिक आसक्ति रखेंगे वो हमारे जीवन से जानी तो है। और जब वो हमारे जीवन से जाएगी तो जितनी ज्यादा हमें आसक्ति थी उतना ही ज्यादा हमें दुख होगा। तो जो डिटैचमेंट है, विरक्ति है भौतिक वस्तुओं से, भौतिक स्तर पर यदि विरक्ति आती है हमें भौतिक वस्तुओं से, तो वो एक ऐश्वर्य है, एक ऑपुलेंस है, वो एक लग्जरी है।
कहा भी जाता है कि जितना कम सामान होगा सफर उतना ही आसान होगा। तो हम जितने कम में अपना जीवन, आत्मा और शरीर को निर्वाह करने के लिए हम अपनी भौतिक आवश्यकताओं को अपने जीवन में रखें, बाकी पूरा जो पूरा जो शक्ति है, जीवन की शक्ति, उसको अपने जीवन के उद्देश्य को प्राप्त करने में लगाएं। और यहाँ पर जो नारद मुनि हैं, जब उनको अपने पूर्व जन्म का, जो Brahmā जी के मतलब एक दिन के पहले जो बात हुई है, Brahmā जी का एक दिन मतलब कि चार युग 43 लाख वर्ष, उनमें एक हजार से गुणा, फिर उनमें दो से गुणा, तब Brahmā जी का एक दिन होता है। उससे पहले का भी नारद मुनि को याद है। व्यासदेव जी तो चकित हो गए, ऐसा कैसे संभव है? तो ऐसा केवल और केवल आध्यात्मिक चेतना में संभव है। और ये एक ही उदाहरण नहीं है। जड़ भरत की कहानी आपने सुनी होगी। जड़ भरत राजा भरत थे और गए 24 वर्ष की आयु में, सोच के देखिए, तपस्या के लिए निकल गए और एक छोटे से हिरण के बच्चे से उनको आसक्ति हो गई और शरीर त्यागते समय हिरण के बारे में सोच रहे हैं, अगला जीवन हिरण का। यम यम वापि स्मरण भावम त्यजति अन्ते कलेवरम तम तम एवेति कौन्तेय सदा तद्भाव भाविता। ये सब सच्चाई है। तो उनको हिरण का शरीर मिला, लेकिन पिछले जीवन में इतनी भक्ति की थी कि उनको याद था कि पिछले जीवन में गलती हुई है, तो फिर वो ऋषि मुनियों की कुटिया के पास रहते थे। सबसे अच्छा जीवन है ये, एक कुटिया, एक लुटिया और एक चुटिया। हर कोई इस जीवन को जी सकता है। उसके लिए नहीं जी सकते तो वैसी चेतना तो विकसित कर सकते हैं। तो फिर भरत महाराज जब हिरण बने तो ऋषि मुनियों की कुटिया के पास श्रवण करते थे। फिर अगला जो जीवन मिला उनको जड़ भरत का, तब वो बहुत सतर्क थे कि कैसे भी करके इस बार गलती नहीं करनी है। तो बिल्कुल मूक बधिर की तरह रहते थे। और आपने सुना होगा कि जैसे ही जब वो खेत की रखवाली कर रहे थे और कुछ डकैत आते हैं और उनको काली के सामने बलि देने का प्रयत्न करते हैं, तो वो काली स्वयं, अरे ये तो भगवान के भक्त हैं, बचाने आ जाती हैं। तो भगवान की भक्ति में जो प्रोटेक्शन है, आपको आ, कमांडो, बाउंसर्स, ये सब रखने की जरूरत नहीं है। जब हम भगवान की भक्ति करते तो अकुतो भयम, हमें कोई डर ही नहीं है। अरे हम शरीर ही नहीं है, हम तो भगवान की भक्ति करेंगे, अभी भगवान ले लें कोई बात नहीं, अगला शरीर मिल जाएगा, वहां से हमारी भक्ति शुरू हो जाएगी।
जीवन का कोई डर हमें रहेगा ही नहीं यदि हम भगवान की भक्ति में लिप्त रहेंगे तो। तो इस श्लोक में दो मुख्य बिंदुओं पर चर्चा की गई है। पहला कि हम ये शरीर नहीं है, आत्मा है। शरीर तो कपड़े की तरह हम बदल रहे हैं। और दूसरी जो बात कही गई है वो ये है कि जो हमारी भौतिक चेतना है वो तो विनष्ट हो जाती है। तीन दिन पहले कौन सी सब्जी से रोटी खाई थी आपने, बताइए। अरे बताइए, तीन दिन पहले ही तो पूछ रहा हूं सर, जल्दी से बताइए। रोटी रोटी नहीं खाई थी। कौन सी दाल खाई थी? अभी याद करना पड़ रहा है। तो हमको हमारी जो भौतिक चेतना वो याद नहीं रहती, लेकिन जो आध्यात्मिक चेतना है, यदि हमने दस प्रतिशत भक्ति कर ली इस जीवन में, तो अगले जीवन में ग्यारह प्रतिशत से। इस जीवन में हमने बी अटैक किया, बिग अटैक, एम टेक किया, मेगा अटैक, इतने सारे अटैक हो गए। फिर बाद में हार्ट अटैक, फिर हार्ट अटैक के बाद दूसरा जीवन मिलेगा, और दूसरा जीवन मिलने के बाद जितनी भी डिग्री की थी आपने, मान लो आपको याद भी है कि पिछला जीवन में मैंने बीटेक किया था, एमटेक भी किया था और गोल्ड मेडलिस्ट भी था, अगले जीवन में आपको याद भी है, फिर आप उसको लेके जाओ, अरे मेरी है ये, मेरी डिग्री है, एक थप्पड़ मारेगा, चलो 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 एलकेजी में चलो, चलो यूकेजी में चलो, चलो चलो अब स्कूल जाओ, चलो कॉलेज जाओ, अब गेट की तैयारी करो, अब आईआईटी की तैयारी करो, अब ये करो वो करो, अरे डॉक्टर बनाएंगे तुम्हें। तो ऐसे करके उसको बोला जाएगा। तो जितनी भी भौतिक उपलब्धि है हमारी वो यहीं रह जाएंगी, कितनी भी कमा लें उनको, लेकिन जो हमारी आध्यात्मिक उपलब्धि है वो आत्मा के साथ, आत्मा से ऐसे मान लीजिए चिपक जाती हैं वो, बाकी भौतिक उपलब्धि यहीं की यहीं रह जाती हैं। तो एक समझदार व्यक्ति को यह समझ होनी चाहिए और उसको सोचना चाहिए, हम कर क्या रहे हैं। हम चौबीस घंटे में से जो पूरा समय भगवान ने ही दिया है, जिसने पूरा समय बनाया है, उस समय में से उस समय देने वाले को हम समय नहीं दे पा रहे हैं। कैसा समय आ गया है ये। तो एक विचारशील व्यक्ति को ये गहन चिंतन मनन करना चाहिए कि मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है। भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं। अरे भाई क्यों भाग रहे हो? क्योंकि सामने वाला भाग रहा है। अरे प्रभु जी, पड़ोसी ने मर्सिडीज ले ली, बी एम डब्ल्यू ले ली, मेरे पास तो डब्ल्यू भी नहीं है, बी भी नहीं है, एम भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। इसलिए भाग रहे हैं हम लोग, तुलना कर रहे हैं। हमको पता नहीं तेसाम प्रमत्तो निधनम पश्यन अपि न पश्यति। हम देख रहे हैं कि निधन, इनका निधन हो गया, ये इनका कैच लपक लिया गया, ये लेग बाई हो गया, ये क्लीन बोल्ड हो गए, और इनका ये हो गया, इनका स्टंप हो गया। रोजाना देख रहे हैं हम अखबार में एक पृष्ठ तो उन्हीं लोगों की सूची के बारे में आता है कि आज ये ये लोग चले गए, सिधार गए हैं, और उस पृष्ठ को हम ऐसे पलट देते हैं। हमको पता नहीं उस पृष्ठ में एक दिन हमारा भी नाम आने वाला है। इतना फोटो लेते हैं, इतना फोटो लेते हैं, और उनको कहो कि भैया तुम्हारा फोटो एक दिन लटक जाएगा दीवार पे और उस पर एक माला भी रहेगी, ये थे हमारे दादाजी, ये थे हमारे ये। तो आत्मतत्वम, मैं कौन हूं, भगवान कौन है, उनसे क्या संबंध है मेरा, मैं क्यों इस दुनिया में तड़प रहा हूं, मैं क्यों इस दुनिया में परेशान हूं, मुझे आत्मसुख क्यों नहीं मिल रहा है। इसके लिए करनी होगी हमें आध्यात्मिक चेतना विकसित। जीवेर कृष्ण दास, जीव जब कृष्ण का दास रहेगा तो फिर उदास नहीं रहेगा। अभी लोग जीवन में सब कोई देवदास बन जाता है, कोई मायादास बन जाता है, सारे दास को छोड़ के केवल कृष्णदास बनना है हमें, जब भी हम बिंदास रह सकते हैं, उदास नहीं रहेंगे। तो श्रीला भक्ति विनोद ठाकुर एक बहुत अच्छा वैष्णव सॉन्ग हमें बताते हैं। राधा कृष्ण बोल बोलो रे सबाए, शिक्षा दिया सब न दिया, पिरछे नेछे गौर निताए। मायार बसे जाच भेसे खाचो हाबू डूबू भाई। भक्ति विनोद ठाकुर बोल रहे हैं सभी राधा कृष्ण बोलो। चैतन्य महाप्रभु तथा नित्यानंद प्रभु नदिया की सारी भूमि में नाचते हुए यही शिक्षा दे रहे हैं। भगवान कृष्ण बलराम चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु के रूप में आकर सबको बोल रहे हैं, और हम लोग यहां पर फोन पे बिजी हैं, हमारा ध्यान नहीं है। क्या बोल रहे हैं? अरे भाई तुम व्यर्थ में माया के वशीभूत होकर पीड़ित हो रहे हो, उसकी लहरों में ऊपर नीचे हिचकोले खाते हुए बहे जा रहे हो। हो रहा है कि नहीं ऐसा हमारे साथ? बताइए, ऐसा हो रहा है हमारे। फिर आगे बोल रहे हैं जीव कृष्णदास ए विश्वास कर ले त आर दुख नाय, कृष्ण बलवे यवे पुलक हवे जारवे आंखी बलिताय। यदि तुम इसका विश्वास कर लो कि जीव कृष्ण का नित्य दास है, जब हमें ये विश्वास हो जाएगा, ये बात हमारे जहन में उतर जाएगी, बैठ जाएगी, जम जाएगी, कि हम कृष्ण के दास हैं, हम नित्य हैं, तो फिर कोई दुख नहीं होगा। अब कोई दुख आता है, मन में आता है, जब हमें पता है अरे मन तो हुई नहीं, मैं तो आत्मा हूं, ये तो मन में आया है दुख, कोई शरीर में दुख आया है। श्रीला प्रभुपाद जब अमेरिका में थे, शुरुआती दौर में बहुत स्ट्रगल था, बहुत संघर्ष कर रहे थे प्रभुपाद। प्रभुपाद की तबीयत खराब हो गई, प्रभुपाद को उनके शिष्य हॉस्पिटल लेके गए, डॉक्टर उनको ट्रीट कर रहे हैं, उनको दवाई दे रहे हैं, वो जो स्ट्रेचर होता है उस पर प्रभुपाद को लेके जा रहे हैं, प्रभुपाद उस पर बैठ जाते हैं। जनरली आदमी व्यक्ति उस पर खड़ा से लेटा रहता है, प्रभुपाद उस पर बैठ जाते हैं, माला जप लेते हैं और शुरू हो जाते हैं, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हमें जुकाम भी हो जाए तो हम सोलह माला के मुकाम को पूरा करने में हमें पूरा दिन लग जाता है। हम्म? तो ये है आध्यात्मिक चेतना शुद्ध भक्त की। तो यहां पर भक्ति विनोद ठाकुर बोल रहे हैं, जो तुम्हारा शरीर पुलकित हो जाएगा जब हम जप करेंगे, भगवान की भक्ति करेंगे, तुम्हारी आंखें भगवत प्रेम में आंसू बहाएंगी, यही मैं कहता हूं। फिर आगे बोल रहे हैं, राधा कृष्ण बल संगे चल, यही मात्र भिक्षा चाहे, जाए सकल विपद भक्ति विनोद बलेन यखन यो नाम गाए। तुम राधा कृष्ण बोलते हुए हमारे संग चलो। कई बार सोचते हैं सब पता है, सोलह माला जप करना होता है, अध्ययन करना होता है पुस्तकों का, भगवान को अर्पित करके प्रसाद ग्रहण करना होता है, हमें सब पता है, क्यों जाएं मंदिर? मंदिर नहीं आएंगे, भक्तों के संग में भक्ति नहीं करेंगे तो बहुत मुश्किल है भक्ति। इसलिए बोल रहे हैं संगे चलो, हम केवल इतनी ही शिक्षा चाहते हैं। भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं जब मैं पवित्र भगवान नाम बोलता हूं तो सारी विपदाएं चली जाती हैं। तो जो, आ, जो इस कलयुग में जो भगवान का नाम है वही एकमात्र वो रस्सी है जिसको पकड़ के हम इस भव सागर को, इस भव कुएं को, इस कूप से बाहर निकल सकते हैं, और कोई दूसरा तरीका नहीं है। शरणागति का जो सबसे सरलतम मार्ग इस कलयुग में हमें बताया गया है वो भगवान के नाम का जप। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नाम को हमें पूर्णतः शरणागत होना ही पड़ेगा। क्यों हो शरणागत? फिर क्या होगा? हमारी जो भौतिक हमारी इच्छाएं हैं, हमारी इतनी सारी योजनाएं हैं, उनका क्या होगा? अरे आप शरणागत तो हर क्षण हो। आप कभी अपने मन को शरणागत हो, कभी आप अपने बच्चों को शरणागत हो, कभी पत्नी पति को शरणागत है, कभी पति पत्नी को शरणागत है, कभी आप कंपनी के बॉस को शरणागत हो। हर क्षण आप किसी न किसी को शरणागत हो। Every moment you are surrender to someone.
लेकिन ये इतने जीवन भर इतनी शरणागति करने के बाद क्या पाया हमने? क्या सुख मिला? दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, कोई सुख नहीं मिला। तो ऐसी शरणागति से एक विचारशील, एक समझदार व्यक्ति को सोचना चाहिए कि ऐसी शरणागति से फिर मतलब क्या रहा। और यहां पर सभी वैष्णव, सभी आचार्य, शास्त्र सब बोल रहे हैं, बोल बोल के सरेंडर टू कृष्णा, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच। तुमने जो भी तुम्हारे उल्टे पुल्टे धर्म बना लिए हैं, ये करना वो करना, सबको त्याग दो, मेरी शरण में आ जा, मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा। नहीं भगवान, अभी थोड़ा सा प्लानिंग है, आएंगे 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 आएंगे, आराम से आएंगे, धीरे धीरे, इतना जल्दी मत करिए आप भी, है ना। ठीक है प्रभु जी, करूंगा करूंगा, अभी दो चार दो पे आ गया ना, अब चार कर रहा हूं ना, करूंगा, सोलह भी करूंगा करूंगा करूंगा। चार साल निकल गए, पांच साल निकल गए, अभी आपके सोलह माला नहीं हो रहे हैं, अभी आप अध्ययन नहीं कर रहे हो, कर क्या रहे हो? हम्म? तो बहुत जरूरी है ये शरणागति। और इसी शरणागति का जीता जागता उदाहरण है बलि महाराज। जब वामन देव हम्म, छोटे से ब्रह्मचारी बालक का रूप रख के बलि महाराज के यहां पहुंचे। अब कोई यहां पे पूछ सकता है कि बलि महाराज ने न्याय संगत तरीके से सभी देवताओं पर विजय हासिल की थी, फिर ये वामन देव क्यों आए उनके पास? बलि महाराज के पास वामन देव क्यों आए उनको तीन पग जमीन मांगने के लिए? देखिए क्या होता है, पिताजी के दो बच्चे हैं, एक बच्चा थोड़ा सा ऊधम करता है, एक शांत है। जो बच्चा थोड़ा सा चालाक है, ऊधम करता है, उसने शांत वाले बच्चे से उसका एप्पल था, दो ही एप्पल थे, दो ही सेब थे, उस दोनों एक दोनों को एक एक मिलना था, तो उसने ले लिए। ऊधम जो कर रहा था उसने कि मैं खाऊंगा दोनों एप्पल। तो पिताजी आते हैं, बोलते हैं बेटा मुझे भी भूख लग रही, मुझे तो दे दो, एक एप्पल दे दो मुझे। तो ठीक है पापा आप ले लो, भाई को नहीं देगा, लो। तो फिर पिताजी उससे ले लेते हैं, फिर उस दूसरे वाले बच्चे को दे, बेटा आप तुम खा लो। ठीक उसी प्रकार जितने भी देवता हैं, जितने भी दानव हैं, सब भगवान कृष्ण की तो संतान हैं। अब वो गए देवता विष्णु भगवान के पास कि ऐसी ऐसी बात हुई है, ठनठन पाल मदन गोपाल कुछ नहीं बचा हमारे पास तो।
कुछ नहीं बचा है, क्या करें? तो बामन देव जाते हैं एक छोटे से ब्राह्मण बालक, ब्रह्मचारी बालक का रूप लेके, अलग-अलग उनको गिफ्ट दिए जाते हैं। तो फिर बलि महाराज को बोलते हैं कि यज्ञ कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, हमें भी थोड़ा दान दे दो। अरे बताओ क्या दान चाहिए आपको, कितने सुंदर क्यूट से ब्राह्मण हो, कितने ब्रह्म, अच्छे ब्रह्मचारी हो आप, तो बताइए आप जो बोलेंगे वो आपको देंगे। तो बोलते हैं कि ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस तीन पग जमीन दे दो। तीन पग जमीन, कैसी बात कर रहे हैं? अरे आपको हीरे जवाहरात मोती, बताइए लॉरी भिजवा दें, पूरा गाड़ी ट्रक के ट्रक लदवा दें, बताइए क्या चाहिए आपको। कुछ लोग सोच रहे हैं हम होते तो प्रभु कोई भगवान के कृष्ण बलराम के हाथ जोड़ने भी नहीं आते, हम अभी क्यों हाथ जोड़ने आ रहे हैं, ये चाहिए इसलिए तो आ रहे हैं। तो वो बोले नहीं नहीं नहीं, मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे तो बस तीन पग जमीन चाहिए। अच्छा ठीक है चलो नाप लो। उनको पता नहीं कौन है। तो एक पग में तो पूरा पृथ्वी लोक तक नाप लिया, पता है ना आपको, पाताल से लेकर पृथ्वी, पृथ्वी तक, इस तक। एक पग में स्वर्ग लोक ऊपर तक, पूरा यूनिवर्स, पूरा ब्रह्मांड दो पग में नाप लिया। बोले तीसरा पग कहां रखूं, there is no space, memory space खाली नहीं है। तो बलि महाराज का समर्पण देखिए। हम तो बोलते हैं बस बहुत हो गया प्रभु जी, इससे ज्यादा नहीं होगा, स्क्वायर फीट सेवा हो गई हमारी, तो इस इतना ही कर पाएंगे हम, नहीं हमारा जो स्क्वायर फीट है जिसमें हम रह रहे हैं वो कैसे चलेगा। तो समर्पण देखिए, समर्पण। भगवान टेस्ट लेते हैं, क्या हम तैयार हैं सर्वस्व त्याग करने के लिए? क्या हम तैयार हैं जो आचार्यों ने बोला है कि पचास प्रतिशत भगवान की सेवा में देना है, पचास प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत आपके लिए, पच्चीस प्रतिशत जो भी इमरजेंसी आपकी, रूप गोस्वामी ने, और वो व्यक्ति ऐसा करता है तो वो साधारण व्यक्ति नहीं है। क्या हम तैयार हैं उस स्तर की शरणागति के लिए? यदि तैयार हैं तो यहां पे उदाहरण देखिए, बलि महाराज, बलि महाराज तैयार के भगवान तीसरा चरण आप मेरे सिर पर रख लीजिए, ठीक है। भगवान प्रसन्न हो गए। फिर भगवान ने उनको सुतल दिया, जो उसका ऑपुलेंस, उसका जो ऐश्वर्य था सुतल लोक का, स्वर्ग से भी ज्यादा था।
तो मतलब कोई घाटा नहीं भगवान की भक्ति में। भगवान परीक्षा तो लेते हैं और परीक्षा माया भी तो ले रही है, तो क्यों ना सही परीक्षा दें, सही जगह पर शरणागत हों। और भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु ने, श्रीला प्रभुपाद ने बहुत सरल बना दिया है इसको। सुबह ही सुबह जगो, माला पकड़ो। सुबह जगते ही हम क्या पकड़ते हैं? मोबाइल पकड़ते हैं। उस मोबाइल के ऊपर माला, अपना माला जप माला रख के सोइए, मोबाइल के ऊपर ऊपर रख के सोइए। सुबह जगते ही उसको उठाओ, मोबाइल पे हाथ जाए पहले उस पे हाथ जाएगा, उसको उठाओ और मन को बोलो कि भाई जप कर ले, पहले जप करो, सुबह उठते ही जप करो। एक नीम की माला ले लो, तुलसी की माला नहीं तो उठते ही जप करिए। सुबह ही सुबह यदि हमने ध्यान पूर्वक ब्रह्म मुहूर्त में सोलह माला जप किया बिना किसी व्यवधान के, आपका जो स्मार्टफोन है वो इतना स्मार्ट है कि आपकी सारी स्मार्टनेस उसने ले ली है। क्या स्मार्टनेस है आपकी? आप अपने मन को नियंत्रित नहीं नियंत्रित नहीं कर पा रहे हो। आपका मोबाइल का नोटिफिकेशन बज रहा है, इधर आप जप कर रहे हैं, चैंटिंग कर रहे हैं, और चैंटिंग से आप चैटिंग पे आ जाते हैं। काहे के स्मार्ट हो आप? हम लोग स्मार्ट नहीं हैं, हमारे स्मार्टफोन ने हमारी सारी स्मार्टनेस ले ली है। तो स्मार्टफोन को इतने स्मार्ट बने कम से कम कि स्मार्टफोन को चैंटिंग करते समय साइड में रख दें दो घंटे के लिए, हरे कृष्णा बाय बाय, दो घंटे बाद मिलेंगे। दो घंटे बिना कुछ सोचे समझे जप करिए। इतने सारे मधु पंडित प्रभु ने, जो हमारे वरिष्ठ वैष्णवों ने कितनी सारी टेक्निक्स, कितनी सारी तकनीकें हमें बताई हैं। एक ऑडियो का ट्रैक भी दिया है कि आप इसके साथ जप कर सकते हैं। तो शुरू करके देखिए, सुबह ही सुबह जब भी मन इधर उधर जा रहा है जोर से बोलिए, शरणागत हो जाइए नाम को। फिर पुस्तकों का अध्ययन करिए। इतना कष्ट लेके प्रभुपाद ने पुस्तकें लिखी हैं, हम पढ़ते नहीं हैं। पूछते हैं बुक्स हैं प्रभु जी, प्रभुपाद की सभी बुक्स घर पे पड़ी हैं लेकिन पढ़ी नहीं है। क्या मतलब है पढ़ी होने का? उनको पढ़िए, फिर प्रचार करिए। समय नहीं है, क्यों समय नहीं है? जिसने समय बनाया उसके लिए समय नहीं है। तो प्रभुपाद के समय पर जितने भी गृहस्थ भक्त थे, कितनी आग थी उनके अंदर, कितना उत्साह था कि हमें बुक डिस्ट्रीब्यूशन करना है। यहां पर हम सोचते हैं प्रभु जब कहेंगे तब देखी जाएगी, जब मंदिर से बुक मैराथन आएगा तब देखी जाएगी, जब मंदिर से कोई सेवा दी जाएगी तब देखी जाएगी।
इसका मतलब गुरु के प्रति हमारी आसक्ति नहीं है, इसका मतलब गुरु का जो मिशन है उसके प्रति हम, हमारे अंदर वो नहीं है, उत्साह नहीं है। अरे आप में से कई भक्तों ने दीक्षा भी ले ली होगी, आपका गुरु से, प्रभुपाद से सीधा कनेक्शन है, आप गुरु के वाक्यों को चित्त पर लीजिए। कई वर्षों में जो चेतना विकसित नहीं वो कई कुछ महीनों में ही दिखेगी। और याद करिए उन दिनों को जब आप बुक डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, पुस्तकों का वितरण करते हैं, लोगों को प्रचार करते हैं, सेवा करते हैं, कितना अच्छा लगता है, आत्मा को कितना आनंद मिलता है जब किसी व्यक्ति को जप करा देते हैं। तो ये जो अग्नि है, कौन सी अग्नि? भक्ति करने की अग्नि और भक्ति के प्रचार करने की अग्नि में हम नहीं जलेंगे तो माया आएगी और फुसकार लगाएगी और उसमें से एक चिंगारी निकलेगी और उस अग्नि में हम भस्म हो जाएंगे। तो अग्नि में तो भस्म होना ही है। अब कौन सी अग्नि में भस्म होना है ये हमें निर्धारित करना है। तो आप सभी भक्तों से हमारा यही अनुरोध है कि श्रीला प्रभुपाद की पुस्तकों का ये एक विश्लेषण के उपरांत मैं ये बात बोल रहा हूँ कि भक्त लोग पुस्तकों का अध्ययन नहीं करते हैं और जब केवल सोलह माला या जितनी भी माला कर रहे हैं करने के लिए करते हैं, उसमें अपनी चेष्टा नहीं लगा रहे हैं कि सुबह करना है, अच्छे से करना है, बोल बोल के करना है, सुन सुन के करना है, और अध्ययन नहीं करते हैं, लेक्चर्स नहीं सुनते हैं, इतना संघर्ष कर रहे हैं। तो ये संघर्ष नहीं होना चाहिए। हमें बहुत ही उत्साह के साथ ये जो हमें मिला है, प्रभुपाद ने दिया है, उसको हमें बहुत गंभीरता से लेना चाहिए और इसको हमें प्रचार भी करना चाहिए। इतनी सारी दुनिया है, पूरे jaipur में एक मंदिर है जिस मंदिर में कुछ सौ डेढ़ सौ लोग srimad bhagavatam सुन रहे हैं। अभी बड़ा मंदिर बन रहा है, उसमें हज़ार लोग आने चाहिए bhagavatam लेक्चर में। तीन साल में मंदिर आ जाएगा। हज़ार लोग आने के लिए आप सभी को कितना प्रचार करना होगा? करना होगा ना? तो करिए प्रचार, फिर भक्तों के गाइडेंस में प्रचार करिए, भक्ति करिए। और प्रचार करेंगे तो कोई पूछेगा प्रश्न तो आपको उत्तर भी देना पड़ेगा, उसके लिए पढ़ना भी पड़ेगा। तो आज की srimad bhagavatam का यही अंत करते हैं। srimad bhagavatam की, श्रील प्रभुपाद की, हरि बोल।